राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ संघ शिक्षा वर्ग तृतीय वर्ष का शुभारंभ nagpur के रेशम बाग स्थित डॉक्टर हेडगेवार स्मृति भवन परिसर के महर्षि व्यास सभागृह में हुआ।
उद्घाटन समारोह में पालक अधिकारी और अखिल भारतीय व्यवस्था प्रमुख मंगेश भेंडे ने देश भर से आए शिक्षार्थियों को कहा कि संघ शिक्षा वर्ग में आए शिक्षार्थियों की भाषा अलग-अलग होती है, लेकिन सभी के हृदय की भाषा एक होती है। इस एकात्मता से सभी भाषा समझ लेते हैं और कोई समस्या नहीं होती। यही संघ शिक्षा वर्ग की विशेषता है। शिक्षार्थी अगले 25 दिन यहाँ मिलकर रहेंगे। जब वर्ग समाप्त होकर जाने लगते हैं तो आपस में गले लगाकर रोने लगते हैं। उन्होंने कहा कि मन में श्रद्धा और समर्पण के साथ साधना में लगेंगे तो कार्य में सफल होंगे। मन में कार्य के प्रति, विचार के प्रति श्रद्धा होनी चाहिए। जब श्रद्धा होती है तो कुछ भी संभव हो सकता है और उसी से ज्ञान की प्राप्ति भी होती है। जीवन में समय का सदुपयोग करते हुए अपने जीवन को सार्थक करने संघ शिक्षा वर्ग में शिक्षार्थी आते हैं। 1927 में हुए प्रथम संघ शिक्षा वर्ग का उल्लेख करते हुए मंगेश भेंडे ने बताया कि nagpur में महल स्थित केंद्रीय कार्यालय के पास पुराने मोहिते बाड़ा में हुए इस वर्ग में कुल 17 स्वयंसेवक सहभागी थे और वर्ग 4 दिनों का था। तब से अब तक वर्ग निरंतर लगते आए हैं। इनमें 1948 और 1977 में संघ पर लगे प्रतिबंध और corona काल का समय केवल अपवाद रहा है। उद्घाटन समारोह में तृतीय वर्ष शिक्षा वर्ग के अधिकारियों का और उपस्थित अखिल भारतीय अधिकारियों का परिचय करवाया गया। पुष्पार्चन पूर्व सर कार्यवाह भैयाजी जोशी द्वारा हुआ। वर्ग में 735 शिक्षार्थी सम्मिलित हुए हैं। 35 प्रांत प्रमुख और 96 शिक्षक रहेंगे। पथ संचलन 21 मई शाम को होगा। वर्ग का समापन 2 जून 2022 को होगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.